तो दोस्तों जो भी इंतजार कर रहा था और जो भी लॉन्ग टर्म के यहाँ पर प्लेयर हैं उनके लिए यहाँ पर एक मौका बन चुका है। जिस स्टॉक की हम बात करने वाले हैं अपने बाइंग रेंज में आ चुका है दोस्तों ये स्टॉक, और आपको यहाँ पर इस अपॉर्चुनिटी का ज़रूर फ़ायदा उठाना चाहिए क्योंकि ये जो कंपनी है दोस्तों बहुत ही लाजवाब कंपनी है, बहुत ही गजब का मैनेजमेंट है, सेक्टर लीडर कंपनी है, फ्यूचर की अर्निंग विजिबिलिटी यहाँ पर क्लियर नजर आती है कि कैसे ये कंपनी आगे फ्यूचर में ग्रो करने वाली है। पूरा यहाँ पर जो ब्लूप्रिंट तैयार है मैनेजमेंट के पास। तो इस स्टॉक को मैं लगातार कवर करता हूँ, लेकिन आज फिर से कवर कर रहा हूँ क्योंकि ये अपने एक ऐसे लेवल पर आ चुका है जहाँ पर आपको मौका नहीं चूकना चाहिए। तो किस कंपनी की हम बात कर रहे हैं, तो हम बात करें दोस्तों यहाँ पर one and only Divi's laboratories की। 1,20,000 करोड़ का मार्केट कैप है, लेकिन ये कंपनी दोस्तों यहाँ से भी बहुत बड़ी बनती हुई हमको नजर आएगी फ्यूचर में, ऐसा मेरा विश्वास है इस कंपनी पे। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो ये वीकली चार्ट पे मैं आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों, आप देखेंगे एक ट्रेंड लाइन पे ये जो है ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ करी है, करीब करीब ऊपरी स्तरों से 17% करेक्शन पे आ चुका है। और ये जो है ट्रेंड लाइन दोस्तों एक बहुत ही मेजर सपोर्ट है इसके लिए, आप देख सकते हैं यहाँ पर, जिसको ये ब्रेक नहीं कर रहा। अगर मैं आपको इसको डेली चार्ट पे दिखाऊं तो डेली चार्ट पे आप देखेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन है ये, और ये है 200 दिन का मूविंग एवरेज भी है। जी हाँ दोस्तों, 2000 मार्च 2020 से लेकर अभी तक इसने अपना 200 डे मूविंग एवरेज कभी भी ब्रेक नहीं किया है। आप देख सकते हैं फिर से अपने 200 डे मूविंग एवरेज के आसपास ये ऑलमोस्ट उसी लेवल पे आ चुका है। तो यहाँ पर एक ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है। इनफैक्ट अगर आप थोड़ा सा और दोस्तों पीछे जाएं तो आप देख सकते हैं 2017 से इनफैक्ट इसने कभी भी अपना 200 डे मूविंग एवरेज ब्रेक नहीं किया है। तो यहाँ पर एक ज़बरदस्त बाइंग मेरे को लगता है कि ओरिजिनेट होती हुई नजर आएगी। तो अगर आपका लॉन्ग टर्म का नजरिया है तो मुझे लगता है दोस्तों आपको यहाँ पर अपनी SIP को ज़रूर डिप्लॉय करना चाहिए। स्टॉक ऊपरी स्तरों से अच्छा खासा करेक्ट हो चुका है, जो भी यहाँ पर वेट कर रहे थे इस स्टॉक को बाय कर सकते हैं। गजब की यहाँ पर हमको अपॉर्चुनिटी नजर आ रही है। अब यहाँ पर मैं एक और अपडेट आपको देना चाहूँगा, वो है दोस्तों यहाँ पर divis lab और divis lab का यहाँ पर मेंशन हुआ है किस चीज़ में, तो देखिए यहाँ पर 1 दिसंबर की ये रिपोर्ट है। Indian pharma upbeat as US FDA panel backs COVID nineteen pill, focus now on Indian regulator. तो यहाँ पर दोस्तों मोलनुपिराविर की जब हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर कोविड की जो पिल है उसमें इंडियन जो मैन्युफैक्चरर्स हैं उनका बहुत बड़ा हाथ होने वाला है। तो डेफिनेटली पिल्स यहाँ पर बहुत सारी हमको बनती हुई देखने को मिलेगी कोविड की, ठीक है। लेकिन एपीआईज की जब बात होगी दोस्तों, एपीआईज में दो ही कंपनी यहाँ पर सबसे बेहतरीन नजर आती है और उनका ही यहाँ पर मेंशन आपको देखने को मिलेगा। वो है दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर Divis लैबोरेटरीज। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं Divis लैबोरेटरीज का ऑलरेडी लाइसेंस है यहाँ पर, जो है एमएसडी ऑथराइज्ड मैन्युफैक्चरर है for molnupiravir API and was allowed to supply this API to MSD voluntary licensing partner. और एक और कंपनी मैं आपको बता दूं, लॉरस लैब। जी हाँ दोस्तों, लॉरस लैब जो है मेडिसिन पेटेंट पूल के साथ यहाँ पर इनका, और they have already entered into the licence agreement with with the medicine patent pool. तो अगेन इनको भी दोस्तों यहाँ पर अप्रूवल मिल सकते हैं, जहाँ पर जो लो इनकम और मिडिल इनकम कंट्रीज हैं वहाँ पर लॉरस लैब यहाँ पर प्रोवाइड करा सकती है ये एपीआई। और Divi's Divis lab की बात करें तो ये ऑलरेडी दोस्तों यहाँ पर एफडीए अप्रूवल इसके पास ऑलरेडी ऑलरेडी है, तो रेगुलेटेड मार्केट्स में Divi's लैबोरेटरी यहाँ पर हमको ये पिल जो है एपीआई प्रोवाइड करती हुई नजर आ सकती है। तो अगेन एपीआई का मार्केट बहुत बड़ा है दोस्तों, और यहाँ पर Divis lab सबसे बड़ा प्लेयर है, जहाँ पर करीब 10 इसके पास ऐसे एपीआईज हैं जिसमें market share around 70 to 80% का है। और आने वाले भविष्य में इनके जो नेक्स्ट 20 टू 30 एपीआईज हैं उसमें अभी जो है करीब 30% का मार्केट शेयर है। मैनेजमेंट ने बोला है वहां पर भी 70 टू 80% का मार्केट शेयर ये ग्रैब करने वाले हैं। और जैसे कि मैं आपको पिछले कई वीडियो में बता चुका हूँ, सिक्स, सिक्स ग्रोथ इनके जो ड्राइवर हैं, जो यहाँ पर इंजन हैं जिससे हमको ग्रोथ आती हुई देखने को मिलेगी। चाहे हम बात करें पेटेंट चाहे एक्सपायर होने वाले हैं जो 2023 में, उनके लिए ऑलरेडी इन्होंने सारी प्लानिंग कर ली है। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल में बता चुका हूँ, आई बटन में लिंक दे दूंगा दोस्तों, आप उस वीडियो को जाके ज़रूर देखिएगा अगर आपको Divis lab के ऊपर कन्विक्शन हासिल करना है तो। तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर एक बाइंग अपॉर्चुनिटी आ चुकी है। अगर ये यहाँ से करेक्ट होता है तो इसमें और करेक्शन आ सकती है। यहाँ पर करीब करीब ये करेक्शन थोड़ी और हमको आती हुई देखने को मिलेगी करीब करीब 4200 तक। लेकिन दोस्तों मेरे को लगता है जितनी इसमें गिरावट होगी ना, वहाँ पर इस अपॉर्चुनिटी को हमको ग्रैब करना चाहिए। लॉन्ग टर्म का नजरिया हमको रखना चाहिए। यहाँ पर ये नहीं सोचना चाहिए कि यार 100 रुपये ऊपर है 100 रुपये नीचे है। लॉन्ग टर्म का नजरिया रखिए, अगले 5 साल में Divis lab यहाँ से हो सकता है दोस्तों, पॉसिबिलिटी पूरी है कि यहाँ से डबल भी हो जाए। तो यह है दोस्तों Divis lab के रिगार्डिंग अपडेट। बाकी फंडामेंटली कंपनी बहुत ही मजबूत है, बहुत ही गजब की कंपनी, बिल्कुल डेट फ्री कंपनी है। और अगले आने वाले सालों में मुझे लगता है ये 25% सी ए जी आर से मिनिमम ग्रोथ हमको दिखा सकती है, जहां पर दूसरी कंपनीज मार्जिन्स का प्रेशर झेल रही थी, लेकिन ये कंपनी से 41% के मार्जिन यहां पर हासिल किए। पता चलता है कि कितना गजब का यहां पर बैकवर्ड इंटीग्रेशन है कंपनी के पास, और only backward integrated API company है इंडिया की, इसलिए आपको मार्जिन सबसे बेहतरीन इस कंपनी के देखने को मिलते हैं। एफिशिएंट मैनेजमेंट है, प्लान्स अच्छे हैं, ब्लूप्रिंट पूरा तैयार है, एपीआई सेक्टर की काफ़ी ग्रोथ है, फार्मा सेक्टर यहाँ से बहुत बड़ा होने वाला है। तो ये है दोस्तों पूरी अपडेट। I hope ये अपडेट आपको छोटी सी अपडेट थी, इनफैक्ट पसंद आई होगी I hope दोस्तों। तो यहाँ पर मैं इसलिए आपके लिए वीडियो बनाया हूँ ताकि आप अपडेट रहें कि मार्केट में कौन सी कंपनीज है जिसमें बाइंग अपॉर्चुनिटीज यहाँ पर आ रही है। लॉन्ग टर्म का यहाँ पर एक विजन आपको लेके चलना है। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को subscribe कर लीजिए दोस्तों। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.